Good morning friends, welcome to shorthand helpline. Good morning stenography series में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम आज दो डिक्टेशन, जिसमें एक दैनिक जागरण होगा और दूसरा होगा हिंदुस्तान टाइम्स से। आप लोग रिक्वेस्ट कर रहे थे कि दो डिक्टेशन दिया जाए भले ही अलग अलग स्पीड में, तो दैनिक जागरण को हमने 80 में रखा है ताकि वो कवर हो जाए, क्योंकि उसमें डिक्टेशन कम होते हैं एंड हिंदुस्तान टाइम्स में मैटर ज़्यादा होते हैं तो वो 100 में कवर हो जाते हैं पाँच पाँच मिनट के। तो चलिए स्टार्ट करते हैं डिक्टेशन, लेकिन उसके पहले एक इंपॉर्टेंट बात जो आप लोगों को बतानी है, हम अपने सब्सक्राइबर्स को या फिर अपने जो हैप्पी मेंबर्स हैं या फिर हैप्पी मेंबर बनना चाहते हैं तो उनको कभी कॉल नहीं करते हैं। अगर हमारे नाम से कोई कॉल करता है तो वो फ्रॉड है। आपको ये ध्यान में रखना चाहिए कि हमारा एक ही ऑफिशियल नंबर है, एक ही ऑफिशियल व्हाट्सएप नंबर है, तो आप लोग कृपया ध्यान रखें, इस सारे बहकावों में न आएँ, वरना आजकल इंटरनेट फ्रॉड बहुत ज़्यादा चल रहा है, डाटा चोरी भी बहुत होती है, तो आप लोग इसका ध्यान रखें एंड अपनी प्राइवेसी अपने हाथ ही रखें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम अस्सी शब्द प्रति मिनट के डिक्टेशन। इसकी आउटलाइन की वीडियो अलग से प्रोवाइड की जाएगी क्योंकि ये डिक्टेशन बहुत लंबी हो जाती है, इसलिए वो अलग से प्रोवाइड की जाएगी हैप्पी मेंबर्स वाले वीडियोस के साथ ही। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आप अस्सी शब्द प्रति मिनट के डिक्टेशन। स्टार्ट होगा थ्री सेकेंड बाद। स्टार्ट। पुलवामा हमले के करीब डेढ़ साल बाद राष्ट्रीय जांच एजेंसी यानी एनआईए की ओर से 19 आतंकियों के खिलाफ दायर आरोप पत्र यही बता रहा है कि इस आतंकी हमले की साजिश कितनी गहरी थी और उसे किस तरह पाकिस्तानी आतंकी संगठन जैश ए मोहम्मद ने अंजाम दिया था। आरोप पत्र में देरी का कारण 40 जवानों की जान लेने वाले इस भीषण आतंकी हमले की साजिश की बिखरी कड़ियां जोड़ना हो सकता है, लेकिन अब चेष्टा यह होनी चाहिए कि अदालती प्रक्रिया तेजी के साथ आगे बढ़े। इस हमले के लिए जिम्मेदार लोगों को जल्द से जल्द सजा सुनाने से न केवल आतंकी तत्वों के दुस्साहस का दमन होगा, बल्कि पाकिस्तान को बेनकाब करने में भी मदद मिलेगी। इसके साथ ही राष्ट्रीय जांच एजेंसी आतंकवाद के खिलाफ एक सक्षम संस्था के रूप में उभरकर सामने आएगी। पैरा। इस एजेंसी की ओर से दाखिल आरोप पत्र के अनुसार पुलवामा का आतंकी हमला पाकिस्तानी आतंकियों के इशारे पर अंजाम दिया गया। आरोप पत्र में जैश ए मोहम्मद के आतंकी सरगना मसूद अजहर के साथ उसके भाई को भी आरोपित बनाया गया है। यह वही खूंखार आतंकी है जो संसद के साथ पठानकोट में भी आतंकी हमले करा चुका है। उसे अपहृत भारतीय विमान के बंधक यात्रियों को रिहा कराने के बदले छोड़ना पड़ा था। उस दिन पाकिस्तान तो मेहरबान है ही, चीन भी उसकी ढाल बनकर अपनी फजीहत करा चुका है। हालांकि इस खूंखार आतंकी सरगना पर संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद ने पाबंदी लगा रखी है, लेकिन यह केवल कागजी ही है। सच यही है कि पाकिस्तान में वह पहले की तरह संरक्षित है। पैरा। यदि पुलवामा हमले के सिलसिले में मसूद अजहर पर लगे आरोप सही साबित किए जा सके तो पाकिस्तान पर नए सिरे से दबाव बनाने में सफलता मिलेगी। निसंदेह वह भारत की पहुंच पकड़ से दूर है, लेकिन उसके कई गुर्गे जो एनआईआर की गिरफ्त में हैं, उन्हें बच निकलने का मौका नहीं दिया जाना चाहिए। आतंकवाद के खिलाफ लड़ी जा रही लड़ाई को प्रभावी रूप देने के लिए यह आवश्यक ही नहीं, अनिवार्य है कि आतंकी हमलों से जुड़े मामलों की सुनवाई को विशेष प्राथमिकता दी जाए। पैरा।
इसका कोई औचित्य नहीं कि अन्य मामलों की तरह इन मामलों की सुनवाई भी लंबी खिंचे। जब ऐसा होता है तब जाने अनजाने देश दुनिया को यही संदेश जाता है कि भारत आतंकवाद से अपनी लड़ाई पूरी प्रतिबद्धता के साथ नहीं लड़ रहा है। उचित यह होगा कि आतंकी घटनाओं से जुड़े मामलों की सुनवाई एक तय समय सीमा के अंदर हो। इसके लिए केवल राष्ट्रीय जांच एजेंसी के साथ साथ उन अदालतों को भी तेजी दिखानी होगी जिन पर ऐसे मामलों की सुनवाई की जिम्मेदारी है। डिक्टेशन समाप्त हुआ अस्सी शब्द प्रति मिनट। दैनिक जागरण। अब स्टार्ट करते हैं हिंदुस्तान टाइम्स। उसके पहले अब मैं आपको एक बार फिर से रिमाइंड करा दे रही हूँ कि हमारी तरफ से कोई भी कॉल नहीं जाता है कि आप हमारी मेंबरशिप को ज्वाइन करिए। अगर आपके पास ऐसे फ्रॉड कॉल जाते हैं तो आप अवेयर रहिए और अगर आप कोई एक्शन लेना चाहते हैं तो वो भी आप फ्री हैं, आप कुछ भी कर सकते हैं क्योंकि आपके पास कॉल आया है, आपको भ्रमित किया जा रहा है तो आप फ्री हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अब सौ शब्द प्रति मिनट के हिंदुस्तान टाइम्स। ये दोनों डिक्टेशन अगर आप हैप्पी जीएमएस के मेंबर हैं तो आपको जो आईडी और पासवर्ड दिया गया है उसे लॉगिन करके दोनों डिक्टेशन को आप ट्रांसलेट कर सकते हैं। पहले एक डिक्टेशन दिया जाता था लेकिन अब जीएमएस में दो डिक्टेशन दिया जा रहा है। एंड अगर आप हैप्पी प्रो के मेंबर हैं तो आप सारे डिक्टेशन के साथ इन दोनों डिक्टेशन को ट्रांसलेट कर सकते हैं। और इतना ही नहीं, ये सारे डिक्टेशन आपको अगर आप हैप्पी प्रो के मेंबर हैं तो तो ये सारे डिक्टेशन आपको वेबसाइट में फीड मिलेगा, वहाँ से आप सुन सकते हैं, लिख सकते हैं और डाउनलोड भी कर सकते हैं। वहाँ वहीं पे इसकी पीडीएफ भी मिलेगी। तो कोई WhatsApp ग्रुप नहीं है, आपको डायरेक्ट पीडीएफ और ऑडियो प्राप्त करने के लिए वेबसाइट पे जाना होगा। वेबसाइट एक्सेस आप तभी कर सकते हैं जब आप मेंबर हों। जो मेंबर होंगे अपनी आईडी लॉगिन करके आप देख सकते हैं एंड डिक्टेशन को डाउनलोड कर सकते हैं और लिख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सौ शब्द प्रति मिनट के डिक्टेशन स्टार्ट होगा थ्री सेकेंड बाद। Start. Indian Medical Council of Research यानी आईसीएमआर ने कोविड उन्नीस से जुड़े जो आंकड़े कल जारी किए हैं, वे काफ़ी सकारात्मक संकेत देते हैं। यह ठीक है कि देश में कोरोना संक्रमितों की संख्या लगभग 32 लाख हो चुकी है और इससे मरने वालों की तादाद अब साठ हज़ार के करीब पहुंच रही है, मगर ताज़ा आंकड़े बता रहे हैं कि ठीक होने वालों की दर बढ़कर पचहत्तर फीसदी से ऊपर हो गई है और मृत्यु दर दो प्रतिशत से नीचे आ चुकी है। बल्कि एक्टिव मामलों से तीन गुना ज़्यादा लोग अब इस वायरस को मात देकर बाहर निकल चुके हैं। निसंदेह इसके पीछे एक बड़ी वजह जांच की बड़ी संख्या है। शुरुआत से ही तमाम विशेषज्ञों की यह राय थी कि ज़्यादा से ज़्यादा जांच ही इस महामारी में प्रभावी फ़र्क डाल सकती है। आईसीएमआर के आंकड़ों के मुताबिक देश में अब तक तीन करोड़ साठ लाख से अधिक जांच हो चुकी है और अब रोजाना लगभग दस लाख लोगों की जांच की जा रही है। हाल के दिनों में सुधरते आंकड़ों का एक बड़ा असर यह पड़ा है कि लोगों के भीतर हालात के तेजी से सामान्य होने की उम्मीद बढ़ी है। दो माह पहले जो एक किस्म की बदहवासी या बेबसी दिख रही थी, वह अब लोगों के जेहन से उतर रही है। राजधानी दिल्ली में तो हजारों लोग होम क्वारंटीन में ही वायरस की गिरफ्त से बाहर आ चुके हैं। दिल्ली के दूसरे सीरो सर्वे के आंकड़े इसकी तस्दीक करते हैं। यहाँ के उनतीस फीसदी से अधिक लोगों में एंटीबॉडी विकसित हो चुकी है। यही कारण है कि कोरोना के शुरुआती शिकार बने महानगरों में लोग अब कुछ एहतियात के साथ बाहर निकलने लगे हैं। कुछ राज्य सरकारों ने भी अपने यहाँ लगी पाबंदियां उठा ली हैं। कर्नाटक ने जहां दूसरे राज्यों से आवाजाही को लेकर जारी तमाम शर्तों को हटा लिया है, तो वहीं दिल्ली सरकार ने केंद्र से अपील की है कि।
कुछ एहतियात के साथ एक सितंबर से मेट्रो रेल सेवा शुरू करने की इजाज़त दी जाए। इसमें कोई दो राय नहीं कि दिल्ली की लाइफलाइन मेट्रो की शुरुआत यहाँ के लोगों के मनोविज्ञान पर काफ़ी सकारात्मक असर डालेगी। लेकिन इस पुरउम्मीद एहसासों के बीच हम इस तथ्य को नज़रअंदाज नहीं कर सकते कि अब भी रोज़ाना साठ हज़ार से अधिक लोग देश में इस वायरस की गिरफ्त में आ रहे हैं और हमारे सबसे बड़े व सघन आबादी वाले उत्तरी राज्यों में जांच की रफ्तार उम्मीद के मुताबिक नहीं है। इस वायरस की डब्ल्यू एच ओ से अनुमोदित किसी वैक्सीन के आने में अभी वक्त है। ऐसे में हमें अभी बचाव के उपायों से ही इसे काबू में करना है। एक बड़ी चुनौती यह भी है कि संक्रमण अब छोटे कस्बों और गांवों तक पसर चुका है, जबकि आने वाले महीने बड़े त्योहारों के हैं। तमाम सरकारी इमदादों के बावजूद लोग आर्थिक दबाव में हैं। ऐसे में त्योहारी सीजन में उनकी गतिविधियां तेजी से बढ़ेंगी। वैसी स्थिति में संक्रमण की आशंकाएं भी अधिक होंगी। फिर इस महामारी को लेकर एक चिंताजनक खबर यह भी आ रही है कि हांगकांग में एक ठीक हो चुका मरीज दोबारा इसकी गिरफ्त में आ गया है। इसलिए अभी काफ़ी सावधानी बरतने की आवश्यकता है, शासन प्रशासन के स्तर पर भी और समाज के स्तर पर भी, वरना अब तक के सारे परिश्रम, कोरोना वॉरियर्स की सारी बेमिसाल कुर्बानियां जाया हो जाएंगी। डिक्टेशन समाप्त हुआ। ऐसे ही प्रतिदिन आपको डिक्टेशन मिलता रहे, इसके लिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल में जो नोटिफिकेशन बेल आइकन है उसे दबाना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि जो भी वीडियोस हम अपलोड करें उसके नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता रहे। इसके outlines के वीडियो हैप्पी मेंबर्स की outlines के वीडियो के साथ ही बना दी जाएगी ताकि अच्छे से एक्सप्लेनेशन हो सके। एंड मैं कह रही हूँ कि हैप्पी प्रो के अगर आप मेंबर हैं तो आपको टाइम पर डिक्टेशन मिल जाएगा, आउटलाइन और पीडीएफ भी मिल जाएगा। कृपया धैर्य बनाए रखें, जो भी आपका फिक्स टाइम है उसी टाइम पर दिया जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then अपना ख्याल रखें। धन्यवाद।